पिछली वीडियो में हमने ये देखा था कि हम अपने ब्लॉग पोस्ट को डिफ़ॉल्ट होम पेज से कैसे सेपरेट कर सकते हैं और साथ में हमने ये भी देखा था कि हम अपने किसी भी पेज को लैंडिंग पेज या होम पेज कैसे सेट कर सकते हैं। तो अभी हम देखते हैं कि permalinks क्या होते हैं और permalinks को सेट करके हम अपनी वेबसाइट की पोस्ट को कैसे SEO फ्रेंडली बना सकते हैं। एक्चुअली परमालिंक हमारी वेबसाइट का, हमारे पेजेस का, हमारे कैटेगरीज का, पोस्ट का एक टोटल यूआरएल होता है। मान लीजिए मैं यहाँ पर अपने ब्लॉग्स में आकर किसी एक पोस्ट को ओपन कर लेता हूँ, हेल्थ, और यहाँ पर इस पोस्ट को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर हमारा जो टोटल यूआरएल बन रहा है वो प्रीमियर ब्लॉग्स डॉट कॉम। इसके बाद यहाँ पर slash two thousand twenty one slash twelve slash उसके बाद पोस्ट का नेम यहाँ पर ये शो कर रहा है, जो कि बहुत ही डिफ़िकल्ट और नॉन SEO फ्रेंडली है। तो हम इसको SEO फ्रेंडली कैसे रख सकते हैं, इसको कस्टमली कैसे चेंज कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर डैशबोर्ड में आ जाऊँगा। डैशबोर्ड में आ जाने के बाद यहाँ पर मैं सेटिंग के सेक्शन में आकर permalinks को ओपन कर लेता हूँ। ऐड को मैं क्लोज कर लेता हूँ। सो डिफ़ॉल्ट में हमारा परमालिंक कस्टम स्ट्रक्चर सेलेक्ट है, यानी कि हमारा जो अभी परमालिंक शो हो रहा है वो यहाँ पर हमारी डोमेन है, उसके बाद यहाँ पर स्लैश ईयर है, उसके बाद slash month number slash post name है, जो कि बहुत ही डिफ़िकल्ट है और नॉन SEO फ्रेंडली है। सो अभी मैं देख लेता हूँ कि इन चार पांच ऑप्शन में से कौन सा हमारे पास SEO फ्रेंडली रहेगा। अगर मैं प्लेन सेलेक्ट करूँगा तो यहाँ पर हमारा परमालिंक बनेगा हमारी domain slash P is equal to one two three. So ये भी SEO फ्रेंडली नहीं है। इसके बाद यहाँ पर मैं डे एंड नेम को चेक कर लेता हूँ। यहाँ पर हमारी डोमेन स्लैश डेट है स्लैश उसके बाद हमारी पोस्ट है। सो ये भी मैं सेलेक्ट नहीं करता। इसके अलावा यहाँ पर मंथ एंड नेम है, इसको भी मैं देख लेता हूँ। हमारी domain slash date slash post name also non SEO friendly. उसके बाद न्यूमरिक है, न्यूमरिक में टोटल यहाँ पर ये और चीज़ के बाद यहाँ पर ये नंबर शो करेगा, जो कि बहुत ही डिफिकल्ट है और नॉन SEO फ्रेंडली है। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन है post name. So post name को मैं चेक कर लेता हूँ। हमारी डोमेन स्लैश डायरेक्ट हमारी पोस्ट यहाँ पर ये शो करेगा। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे सिंपल और शॉर्ट जो हमारा यूआरएल बनेगा वो यहाँ पर हमारी डोमेन उसके बाद स्लैश डायरेक्ट हमारी पोस्ट का यहाँ पर नेम यहाँ पर शो होगा। सो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, स्क्रॉल डाउन करूँगा और यहाँ पर सेव चेंज कर लेता हूँ।
इसके बाद यहाँ पर अपनी वेबसाइट में आ जाता हूँ और यहाँ पर मैं अपनी एक पोस्ट को यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर इसको ओपन कर लेता हूँ। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी जो हमारा जो यूआरएल बन रहा है, जो हमारा परमालिंक बन रहा है, वो यहाँ पर हमारे यहाँ पर डोमेन, उसके बाद स्लैश हमारे यहाँ पर पोस्ट का नाम यहाँ पर ये शो कर रहा है, जो कि बहुत ही सिंपल और बहुत ही शॉर्ट यूआरएल बन रहा है, जो कि SEO फ्रेंडली है। लेकिन यहाँ पर मैं अगर इसको चेंज कर लेता हूँ, यहाँ पर परमालिंक को मैं यहाँ पर डे एंड नेम कर लेता हूँ, नीचे आकर इसको सेव चेंज कर लेता हूँ, यहाँ पर अपनी वेबसाइट में आ जाता हूँ और यहाँ पर इसको रिफ़्रेश कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ये हमारा डोमेन, उसके बाद स्लैश और यहाँ पर ये डेट शो कर रहा है, उसके बाद यहाँ पर ये स्लैश के बाद हमारी पोस्ट यहाँ पर ये शो कर रहा है, जो कि यहाँ पर ये नॉन SEO फ्रेंडली है। सो मैं, मैं दोबारा इसको पोस्ट नेम चेंज कर लेता हूँ, उसके बाद यहाँ पर इसको सेव चेंज कर लेता हूँ, इसको रिफ़्रेश कर लेता हूँ, यहाँ पर दोबारा आ जाता हूँ। सो हम इस तरह से हम अपनी वेबसाइट, हम अपनी पोस्ट का यहाँ पर परमालिंक यहाँ पर SEO फ्रेंडली यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपनी पोस्ट का यूआरएल या permalink SEO friendly set कर लिया है, यानी कि अगर अभी कोई गूगल पर जाकर वहाँ पर हमारी इस पोस्ट का यहाँ वहाँ पर टाइटल वहाँ पर इंटर करेगा, सर्च करेगा, तो हमारी ये पोस्ट किसी न किसी रैंक पर वहाँ पर शो होगी। लेकिन अगर यहाँ पर मैं इसका परमालिंक यहाँ पर डे एंड नेम सेलेक्ट कर लेता हूँ, सेव चेंज कर लेता हूँ और यहाँ पर इसको रिफ़्रेश कर लेता हूँ, तो इस कंडीशन में उसको हमारी इस पोस्ट के टाइटल के साथ ये डेट भी वहाँ पर डे में इंटर करनी होगी, तभी वहाँ पर हमारी पोस्ट शो होगी, वहाँ पर हमारी पोस्ट रैंक करेगी। तो इसीलिए हम यहाँ पर परमालिंक यूज़ करते हैं। मैं इस डेट को हटा लेता हूँ और यहाँ पर मैं इसको पोस्ट नेम कर लेता हूँ दोबारा और यहाँ पर चेंज कर लेता हूँ, रिफ़्रेश। तो यहाँ पर अभी जो हमारा यूआरएल बन चुका है, हमारा जो परमालिंक है वो यहाँ पर सिंपल और शॉर्ट बन चुका है, यानी कि हमारी डोमेन स्लैश और हमारी पोस्ट यहाँ पर ये शो हो रही है। तो इस तरह से हम अपनी पोस्ट के परमालिंक को चेंज करके SEO फ्रेंडली सेट कर सकते हैं।